आगे उतना नहीं किजिए उतना भी नहीं किजिए गराए राहूल गांदी ने तहा है जीन हो या वेस्थाम बारूज़ार की समस्या नहीं हाई अगर उनको अपने देश में ही सारी बुराईयां दिखते हुआ है और दूसरे देशों में उन्हें लगता है कि सब बहुत अच्छा चल रहा है और विदेश में जाकर जिस तरीके से भारत की बुराई करने की एक आदत रहुल जी की बन गई है ये कही ना कही गलत राज्दिती की परंपरा की शुरुवात है आपसी मद्वेद जरूर हो सकते हैं और सब्दापक्श विपक्श में हमेशा से रहे हैं पर विदेशी मंच पर जाकर अपने राज्दिती मद्वेदों को अपने वेक्तिकत राजनितिक लाप के लिए इस तरीके से इस्तमाल करकर अपने ही देश की बुराई करना ये कहीं से उचित नहीं है इस तरीके से विदेश में जाकर आपको कोई भी इत्रास है आप भारत में रहिए आपको एलोपी भी है अब सरकार के समख्ष अपने सुधाब भी रख सकते हैं अपनी चिंताई भी रख सकते हैं पर इस तरीके से दूसरे देश में जाकर भारत की बुराई करना कहीं सोच नहीं है सैंटिक रोदर ने कहा है कि विजेटिक रोड़ ये खर्च करते बढ़्यार सब्सक्राइब लेकि राहु गांडिक प्लैट्फॉम में हैं उसके बाद भी अगर जनता ने तीसरी बाल लगा तार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रत में NDA सरकार को चुना है तो कहीं न कहीं ये बात तो सपश्ट है न कि साम पित्रोदा जी जितने भी गुणों का उलेक कर रहे हैं राहु गांडिक जी को लेकर कम से कम भारत की जनता तो उसे स्विकार नहीं करती होती तो तीसरी बात प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को द लगातार मात्र दूसरी बार ऐसा हुआ है जब देश की जनता ने तीसरी बार एक ही प्रधान मंत्री और NDA गड़बंधन को चुनने का काम क्या है तो ऐसे में जो सैम पित्रोदा क्या रहे हैं कम से कम देश की जनता तो उसे नहीं मात्री नहीं कर दिकि ये सब चिंदा का तो है ही अगर इस तरीके से अगर हत्या दिन दहाड़े अगर कोई करता है और अगर अपरादियों का मनुबल इतना जादा बड़ा है तो ऐसे में जरूरी है कानून को और सक्ताई से लागू किये जाने के जब तक अपरादी के मन में भै नहीं आएगा तब तक इस तरीके की घटना घटी रहेगी मैं पुना आग्रा करूँगा स्थानिय प्रसाशन से कि जल्द से जल्द जो भी दोशी हैं उस पे कड़ी कारवाई करें और कानून के डर को कम से कम अपराधियों के मन में स्थापित करने रहेगा हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद